गणेश भगवान का विसर्जन क्यों किया जाता है, इसके पीछे क्या कहानी है और गणपति विसर्जन कैसे करें, सामान कैसे उठाएं, सब चीज़ों का आपको मैं डिटेल में इस वीडियो में आंसर देने वाली हूँ। आपके जितने भी सवाल हों विसर्जन से जुड़े हुए, वो सब आपको, उन सबके आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जिस दिन वेद व्यास जी ने महाभारत लिखने के लिए गणेश जी को महाभारत की कथा सुनानी शुरू की थी, उस दिन भाद्रपद मास की चतुर्थी तिथि थी। कथा सुनाते समय व्यास जी ने अपनी आंखें तो बंद कर ली और कथा सुनाते रहे और गणेश जी सुनते सुनते उस कथा को लिखते रहे। जब दस दिन बाद व्यास जी ने आंखें खोली तो उन्होंने देखा कि लगातार दस दिन तक लिखते लिखते गणपति भगवान का जो तापमान था वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। तभी वेद जी ने सोचा कि क्यों ना इन्हें ठंडे पानी में डुबकी लगवा दी जाए और उन्होंने ऐसा ही करा, जिससे भगवान के शरीर का तापमान सही हो गया और तभी से भगवान गणपति के विसर्जन की जो है प्रथा शुरू हो गई है। तो तभी से भगवान गणेश को दस दिन के लिए अपने घर में स्थान दिया जाता है, बिठाया जाता है, पूजा जाता है और फिर उसके बाद उनका विसर्जन कर दिया जाता है। और अब मैं आपके क्वेश्चंस के आंसर दे देती हूँ। तो बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा कि सबसे पहला क्वेश्चन कि रिद्धि सिद्धि जो हमने बिठाई होती है पूजा में माता, उनका हमें क्या करना है, क्या उन्हें भी हमें विसर्जन कर देना है? तो मैं कहूँगी बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि रिद्धि सिद्धि अगर आपके घर से चली गई तो आपके कोई काम नहीं बनेंगे। तो सबसे पहले तो आपको रिद्धि सिद्धि जो माता है उनको अपने पास ही रखना है, या तो आप अपने मंदिर में स्थान दे सकते हैं, नहीं तो आप जहाँ भी अपना जो मतलब खजाना वगैरह रखते हैं, इस तरीके की पाठ पूजा की चीज़ें रखते हैं, आप वहाँ रख दीजिएगा। और अब आप कहेंगे अगर हर साल ऐसे करेंगे तो ये तो बहुत सारी इकट्ठी हो जाएंगी। तो मैं आपको बता दूं, जैसे आपने इस साल रख ली तो आपकी जो पिछले साल की होंगी आप उन्हें विसर्जन में मतलब दे दीजिएगा। इसीलिए हम गणेश जी दो रखते हैं, एक छोटे और एक बड़े, ताकि जब हम बड़े गणपति जी का विसर्जन कर दें तो छोटे गणपति जी हमारे घर में हमेशा रहें हमारे मंगल कार्यों के लिए, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि गणपति जी के बिना कोई भी मंगल कार्य जो है वो पूर्ण नहीं होता और अगर हम उनका विसर्जन कर देंगे तो हमारे मंगल कार्यों में कौन आएगा। तो इसीलिए जब हम बड़े गणपति जी को चौकी पे से उठाते हैं विसर्जन के लिए ले जाने के लिए, पाटे पे बिठाते हैं, तभी हमने जो है छोटे गणपति बिठाए हैं, हम उन्हें चौकी पे बिठा देते हैं और उसके बाद अपने मंदिर में बिठा लेते हैं, ताकि गणपति भगवान जो है हमारे साथ हमेशा रहें हमारे मंगल कार्य के लिए। उसके बाद कुछ लोग पूछते हैं कि हमने जो भगवान जी के हाथ में पोटली बांधी होती है उसका हमें क्या करना है। तो देखिए, अगर आप कहीं बड़ी जगह पे विसर्जित कर रहे हैं तो, तो पोटली आप उसी में बहा देंगे, प्रभावित कर देंगे तो वो अपने आप खुल जाती है।
लेकिन आप घर पर विसर्जन कर रहे हैं और पानी में आपने वो पोटली डाल दी है तो वो या तो आपके जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह हैं, आप देखेंगे मीठा वगैरह कुछ आपने मोदक वगैरह डालेंगे तो वो पानी में घुल जाएंगे। लेकिन जैसे ड्राई फ्रूट्स वगैरह नहीं घुलते हैं, मोटी मोटी चीज़ें नहीं घुलती हैं, तो कोई बात नहीं, जब आप सारी चीज़ें घुल जाएं और जब वो पानी आप निथारेंगे, मतलब कि वो पानी आप पेड़ों में देंगे, तो आपको वो मोटा मोटा जो भी सामान नीचे बच जाता है तो वो आप पक्षियों को डाल दीजिएगा, ऊंचा सा हाथ करके कहीं भी छत वगैरह पे आप वो पक्षियों को डाल दीजिएगा, या फिर वहीं कहीं मिट्टी में डाल दीजिएगा तो छोटी छोटी कीड़ी वगैरह उसे खा लेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी बहुत आया था कि जो हम कलश के अंदर हल्दी की गांठ वगैरह डालते हैं उनका हम क्या करें। तो देखिए सिक्का इसीलिए मैं चांदी का लेती हूँ और आपको भी बताती हूँ कि एक बार हम ले लेते हैं वो सिक्का, हमारा वही सिक्का यूज़ होता रहता है, तो हमें ना तो कोई निशान लगाने की ज़रूरत पड़ती ना ही वो खर्च होता, क्योंकि वही चांदी का सिक्का है, हम वही पूजा में यूज़ कर लेते हैं। लेकिन अगर आप अपने घर का कोई सिक्का डाल रहे हो तो उससे ना नेल पेंट वगैरह से कोई निशान लगा दीजिएगा उस सिक्के के ऊपर, ताकि आपको एक पहचान बन जाए उस सिक्के सिक्के की, और फिर आप अपनी सभी पूजाओं में उसी सिक्के का प्रयोग कर सकते हैं। और जो सुपारी वगैरह हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप जब पूजा नहीं करते हैं कोई भी पूजा तो तो आप उसे संभाल के रखें और उसी पूजा का जो पुराने वाला सामान होता है आप उसका विसर्जन कर सकते हैं। तो आपको अब ये भी पता चल गया। नारियल को आप या तो किसी मंदिर में भेंट स्वरूप चढ़ा दीजिएगा, और अगर आप बाहर विसर्जन कर रहे हैं तो साथ ही विसर्जित कर लीजिएगा, क्योंकि ये नारियल हमने नौ दस दिन पूजा है तो इसे आपको खोल के बिल्कुल नहीं खाना होता, आपको जो है इसे विसर्जित करना है या किसी मंदिर वगैरह में या किसी पंडित वगैरह को दान करना है। और जो चावल रखते हैं हम पूजा के या कलश के ऊपर, उनको आपको या तो इसमें थोड़े से और चावल डाल के आप दान कर सकते हैं, किसी भी पंडित जी को दे दीजिए या गरीब को भी दे सकते हैं, या फिर आप ये चावल कहीं भी पक्षी वगैरह को डाल सकते हैं। और जो हमने ये गुड़ और छोटा सूखा गोले का प्रसाद रखा है, ये आप अपने या तो इससे कोई मिठाई बना के घर में वैसे खा लें, या फिर इसको इसी तरीके से जो है घर में सभी लोगों को बांट दीजिए पूजा के बाद। तो आप ये भी कर लीजिए। और जो कलश में हमारे पत्ते वगैरह थे वो तो हम जब विसर्जन करेंगे तो हम जिस पानी में और फूल वगैरह डालेंगे उसी में उन पत्तों वगैरह को डाल देते हैं। तो आपका ये वाला क्वेश्चन भी हो गया। और फल वगैरह जो भी आपने भोग के लिए सामान रखा हो वो सब आप वहीं की वहीं तभी की तभी सब लोगों में आपस में बांट दीजिएगा। तो इस तरीके से आप सारा सामान भी वो कर सकते हैं। चौकी आपको हमेशा नेक्स्ट डे पर उठानी होती है, और अगर आपका अगले दिन शनिवार पड़ रहा है तो आप चौकी या तो उसी दिन रात को उठा लीजिएगा थोड़ी देर रात, या फिर आप अगले दिन उठाइएगा, मतलब एक दिन और रखे रहने दीजिए, नेक्स्ट डे उठाइएगा। शनिवार को हमें कभी भी चौकी नहीं उठानी होती अपनी। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। और जो आपने कपड़ा बिछाया होगा चौकी के ऊपर, या तो वो आप अपने घर में ही रख सकते हैं पाठ पूजा के लिए, लेकिन अगर आपको दान देना है तो वो भी आप दान दे सकते हैं। और गणपति भगवान को आप चाहें तो विसर्जन भी कर सकते हैं, नहीं तो आप छींटा लगाकर उन्हें रख भी सकते हैं। और उसके बाद जब आप उनका विसर्जन कर देंगे, आप बाहर कर रहे हैं तो तो फिर ऑब्वियस है आपने वहीं कर दिया, लेकिन अगर आप घर पे कर रहे हैं किसी चीज़ में, जैसा कि मैंने बताया है, उसके बाद आप उन्हें रखा रहने दीजिएगा। और जब वो सब चीज़ें घुल जाएं, मिट्टी बन जाए, उसके बाद आप इन्हें किसी भी बड़े बड़े जो पेड़ पौधे हों आपके घर में, जिनकी आप पूजा नहीं करते हो, जैसे तुलसी वगैरह में मत डालिएगा, आप जो दूसरे पौधे हैं बड़े बड़े उनमें आप डाल दीजिए, ये खाद ही बन जाता है। नहीं तो अगर आपके घर के आसपास कच्चा स्थान हो तो गड्ढा करके उसमें भी डाल सकते हैं। और हमने क्योंकि गणपति भगवान के दो स्वरूप रखे थे तो एक गणपति भगवान हमेशा हमारे घर पे रहते हैं हमारे मंगल कार्यों के लिए। तो मैंने कोशिश की है कि मैं आपके सभी क्वेश्चन के जवाब आपको दे सकूं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आ रहा हो, मेरा चैनल पसंद आ रहा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।